विधानसभा के चुनाव आ चुके हैं और अब इसके बाद साफ तौर पे आज राष्ट्रीय प्रवक्ता कांग्रेस के Pawan Khera जी ने आरोप लगाए हैं महाराष्ट्र सरकार पे। इस सिलसिले में उनसे खास बातचीत करेंगे। आ, सर, आपने आरोप लगाया प्रीपेड चंदा और पोस्ट पेड धंधा, क्या है?
भाई, जिन कंपनियों को आपने ये काम दिए हैं, गैर कानूनी रूप से दिए हैं, सारे नियम कानून को ताक पे रख के दिया है, तो जाहिर सी बात ऐसी आपने उनसे एडवांस में पेमेंट ली होगी, जैसे कि आप Electoral Bonds में करते थे, प्रीपेड सर्विस जो थी, पोस्टपेड सर्विस थी, अलग-अलग तरह की सेवाएं आपने कंपनियों को दी हैं Electoral Bonds के वक्त। तो यहाँ दस हजार सत्तासी करोड़ में जो काम होने थे वो बीस हजार नौ सौ नब्बे करोड़ में दिए गए। एक कंपनी को दो प्रोजेक्ट्स मिल सकते थे, चार दे दिए गए, जिसमें टनल का काम सिर्फ दस प्रतिशत का हो, उसको टनल प्रोजेक्ट करार कर दिया गया ताकि कुछ कंपनियों को आप एलिमिनेट कर सकें और अपनी चहेती कंपनियों को काम दे सकें।
महाराष्ट्र में इसके साथ ही लॉ एंड ऑर्डर की भी जो स्थिति है वो पूरी तरीके से डगमगाई हुई है, क्योंकि बाबा सिद्दीकी की मौत के बाद, हत्या के बाद जिस तरीके से लगातार धमकियां मिल रही हैं सलमान खान को, उससे
हम हैरान हैं, पूरा देश हैरान है कि एक गुजरात की जेल में बैठा हुआ आदमी पूरा अपना गैंग कैसे चला रहा है। फेसबुक पे उसने गैंग बना दिया सात सौ लोगों का, कैसे संभव है ये? किसका उसको प्रश्रय मिला हुआ है, कौन उसको प्रोटेक्ट कर रहा है? गुजरात की जेल में वो क्यों है? क्यों नहीं वो तिहाड़ से क्यों उसको हटाया गया, गुजरात क्यों ले जाया गया? ये सब सवाल अब लोगों के दिमाग में आ रहे हैं।
राजधानी Delhi में जिस तरीके से सर प्रदूषण का स्तर बढ़ रहा है और हालात गंभीर होते जा रहे हैं, इसे आप क्या?
बार बार पिछले दस साल में हमने सिर्फ बहानेबाजी सुनी। पहले वादे चुनाव के वक्त, चुनाव के बाद दावे, और जब पकड़े जाओ दावे झूठे पाए जाए तो आप बहानेबाजी शुरू कर देते हो कि केंद्र सरकार ने ये नहीं किया, पंजाब में पराली जल रही है। पंजाब में आप सरकार में आ जाओ तो कहते हो हरियाणा में पराली जल रही है, और केंद्र सरकार को देखो तो वो कहते हैं मुख्यमंत्री जिम्मेदार है। दोनों एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ देते हैं। लेकिन Delhi में बच्चे सांस नहीं ले पा रहे, अस्थमा के बढ़ते जा रहे हैं, किस सुनते रहते हैं आप केसेस बढ़ रहे हैं, बुजुर्ग सुबह वॉक पे नहीं जा पा रहे। इस तरह की भयावह स्थिति Delhi में नब्बे के दशक में भी नहीं थी जितनी अब हो गई।
जानकारी के लिए शुक्रिया सर। तो ये थे हमारे साथ Pawan Khera, कैमरा जर्नलिस्ट राधे के साथ मैं सौम्या मिश्रा, A1TV।